नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Bhati English classes classes पर। A warm welcome to all of you on my YouTube channel Bhati English classes. मैं आपका दोस्त Subodh Bhati हाजिर हूँ आपकी सेवा में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर, क्योंकि जब मैं यूट्यूब पर देखता रहता हूँ तो बहुत सारी बच्चों की कन्फ्यूजन रहती है कि कि इस बार CHSL 2018 का जो रिजल्ट आने वाला है फाइनल रिजल्ट, तो उसकी कट ऑफ कितनी रहेगी। ठीक है, तो इससे रिलेटेड बहुत सारी समस्याएं मैं देखता रहता हूँ और होनी भी चाहिए भाई। 2018 में पेपर हुआ, अब तक उसका रिजल्ट नहीं आ पाया, फाइनल रिजल्ट क्या होगा, बच्चे आगे फर्दर तैयारी करें या ना करें, तो उसका अनुमान लगाना बेहद ज़रूरी था। इसलिए मैं ये वीडियो लेकर आया हूँ ताकि आप उसका अंदाज़ा अच्छे से लगा सकें कितनी हो सकती है फाइनल मेरिट। वो देखिए, जैसे एसएससी का ट्रेंड इस टाइम इस टाइम <laughs> बदल रहा है जिस हिसाब से, तो हम एक्सपेक्टेड कुछ कर नहीं सकते, बट जो पिछले ईयर्स की जो कट ऑफ है उनके अकॉर्डिंग हम एक अनुमान लगा सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, किसी एग्ज़ाम की जो final cut off होगी वो तीन रीज़न पर डिपेंड करती है। इसके पीछे तीन मुख्य कारण हो सकते हैं। ठीक है, कौन कौन से होते हैं? Final result depends on following reason. ठीक है, तीन रीजन पर डिपेंड करता है। सबसे पहला जो रीजन है उसे हम देखते हैं। सबसे पहला रीजन नंबर ऑफ वैकेंसी, कि नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी है उस वर्ष। दूसरी बात जो है वो डिपेंड करता है नंबर ऑफ अपीयर्ड कैंडिडेट्स, के कितने कैंडिडेट्स अपीयर हुए एग्जाम में, वो डिपेंड करता है। और तीसरा जो मुख्य आयाम है वो एग्ज़ाम लेवल के, उस साल एग्ज़ाम का जो लेवल था वो कैसा रहा, इन तीन चीज़ों पर डिपेंड करती है। तो सबसे पहली बात देखते हैं, मैंने सब कुछ डिटेल में आपके लिए लिखा है, मेहनत की है इसके पीछे। ठीक है, देखते हैं 2016 की अगर हम बात करें, मैंने तीन साल के पिछले के उठाए हैं, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग हम अंदाज़ा लगा लेंगे। 2016 की अगर मैं बात करता हूँ, 2016 में जो अगर मैं बात करता हूँ नंबर ऑफ वैकेंसी, तो अच्छी खासी वैकेंसी इस वर्ष दी थी हमारी एसएससी ने। कितनी वैकेंसी दी थी? 6717, 6717, 6717 वैकेंसी थी। बात करते हैं 2017 में वैकेंसी कितनी हुई, कम से कम 1000 के समथिंग घट गई हैं, अट्ठावन सौ चौहत्तर। सेम एज 2018 में बिल्कुल किसके जैसी है, कंपेरेटिवली थोड़ी कम है 2017 के मुकाबले, पर इन दोनों में लिटिल कंपटीशन है। आगे बढ़ते हैं, तो ये तो वैकेंसी का सिस्टम हुआ कि कितनी कितनी वैकेंसी थी। अब नंबर ऑफ अपीयर्ड कैंडिडेट्स देखते हैं। अगर अपीयर्ड कैंडिडेट्स की बात करता हूँ, 2016 में कितने अपीयर्ड हुए थे? तीस लाख सत्तावन हज़ार नौ सौ तिरानवे। ठीक है, thirty lakh fifty seven thousand nine hundred ninety three student appeared हुए थे टायर फर्स्ट में। और टायर फर्स्ट जिसने क्वालिफाई किया, जिसने टायर सेकंड डिस्क्रिप्टिव पेपर दिया था, ये कितने स्टूडेंट थे बेटा? तिरपन हज़ार दो सौ इक्कीस, fifty three thousand two hundred zero one. इतने कैंडिडेट किस में अपीयर्ड हुए थे? टायर टू में अपीयर्ड हुए थे। बात करते हैं टायर 2017 की।
2017 में जो कैंडिडेट थे, देखो यहाँ से 4 लाख कम हो गई डायरेक्ट, छब्बीस लाख इक्यावन हज़ार नौ सौ बासठ टायर फर्स्ट में अपेयर्ड हुए। और कितनों ने एग्जाम क्वालिफाई करा, यहाँ पर तिरपन हज़ार दो सौ एक ने क्वालिफाई किया था। यहाँ कितनों ने क्वालिफाई किया, तैंतीस हज़ार नौ सौ छियासठ ने क्वालिफाई किया। आगे बढ़ते हैं 2018 में। 2018 में देखो आप कितने बच्चे कम हुए हैं। टायर फर्स्ट में अपीयर्ड होने वाले स्टूडेंट तेरह लाख सत्रह हज़ार स्टूडेंट समथिंग है, मतलब मैंने इतने लिख दिया। यहाँ छब्बीस लाख थे, यहाँ इसके आधे हो गए डायरेक्ट तेरह लाख सत्रह हज़ार, ठीक है। और बात करते हैं, बट यहाँ देखो सेकंड पेपर में डेस्क्रिप्टिव में इन्होंने कितनों को क्लियर कराया, डेस्क्रिप्टिव में इन्होंने सैंतालीस हज़ार को क्लियर करा दिया। यहाँ पर तैंतीस हज़ार थे, वैकेंसी भी ज़्यादा थी, यहाँ वैकेंसी कम है, और अब जो टायर्स डिस्क्रिप्टिव में गए पे बच्चे वे भी ज़्यादा हैं। अब देखते हैं एग्जाम लेवल की बात करते हैं। अगर 2016 के एग्जाम लेवल की बात करते हैं, थोड़ा पैटर्न ही अलग था भैया, ठीक है। वहाँ कैसा पेपर था, मॉडरेट। उस टाइम तक पेपर ठीक ठाक आता था, मॉडरेट पेपर था। 2017 में जैसे ही गए, पेपर जो 2017 का था वो इजी टू मॉडरेट था, बहुत हल्का पेपर आया था। उसी की वजह से मैं दिखाऊंगा आपको कैसे हमारी मेरिट टायर फर्स्ट ही गई थी। और 2018 की बात करते हैं तो अच्छा पेपर इस बार CHSL ने बनाया था, मॉडरेट टू हार्ड, ठीक है। ये तीन तरह से ये चीज़ें हमारी चलती हैं, इनसे इन पर डिपेंड करता है कि हमारा रिजल्ट क्या रहेगा, ठीक है भाई। एक बार आप देखें ध्यान से। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये तो हो गया हमारा कि कौन कौन सी मुख्य चीज़ें हैं जिस पर हमारा रिजल्ट क्या करता है बेटा, डिपेंड करता है। अब देखते हैं हम वैकेंसी के अनुसार, अब देखते हैं हम कैसे कैसे हमारा रिजल्ट गया। अगर मैं 2016 की बात करता हूँ भाई, किसकी, 2016 की। 2016 में अगर बात करता हूँ जनरल कैटेगरी के लिए, जनरल कैटेगरी के लिए कट ऑफ जो 200 में से कितनी गई थी, 127.5 आउट ऑफ 200, 127.5 पर गई थी। ओबीसी की बात करते हैं तो कितने पे गई थी भाई, 120 पर। एससी की बात करते हैं 108 और एसटी की बात करते हैं तो 99। इन पर हमारी गई थी टायर फर्स्ट की कट ऑफ। और उस साल आप देखिए वैकेंसी भी कितनी थी, ज़्यादा थी। अगर बात करते हैं टायर फाइनल रिजल्ट देखते हैं, टायर टू की मैं बात नहीं कर रहा क्योंकि तैंतीस तैंतीस नंबर ही लाने पड़ते हैं, क्वालिफाई तो हो ही जाता है, ठीक है। मैं डायरेक्ट फाइनल रिजल्ट की बात कर रहा हूँ। देखिए फाइनल रिजल्ट अगर मैं बात करता हूँ जनरल कैटेगरी के लिए 188.5, अगर देखते हैं तो कितना डिफरेंस बैठ रहा है भैया, अट्ठावन और तीन इकसठ, सिक्सटी वन नंबर का डिफरेंस। कितना डिफरेंस है, 61, मतलब 61 मार्क्स जिसके 127 में इकसठ मार्क्स और आए होंगे इससे ज़्यादा, वो क्या कर गया बेटा, फाइनल सिलेक्शन लेके चला गया। कौन सी कैटेगरी से, यूआर कैटेगरी से। देखते हैं ओबीसी के लिए, ओबीसी के लिए भी सेम सिचुएशन बन रही है यहाँ पर, पर यहाँ पर थोड़ा डिफरेंस थोड़ा फालतू है। कितना बना, पैंसठ पॉइंट पाँच का।
ऐसे एससी में देखते हैं डिफरेंस कितना बन रहा है, तो एससी में भी डिफरेंस बन रहा है बेटा कितना, 61 मार्क्स का। और ऐसे यहाँ पर देखते हैं डिफरेंस, यहाँ 51 का डिफरेंस है, ठीक है। ये बात कर रहा हूँ मैं टायर फर्स्ट और फाइनल सिलेक्शन में, ठीक है। तो 60, 60 और 70 के अराउंड हमारा डिफरेंस बैठ रहा है टायर फर्स्ट से फाइनल रिजल्ट का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलो देखते हैं 2017 में। 2017 में क्या हुआ देखते हैं। मैंने कहा था पेपर कैसा आया था, इजी टू मॉडरेट आया था, उसी के अकॉर्डिंग हम देखो टायर फर्स्ट की मेरिट कितनी अच्छी गई थी, अच्छी खासी गई थी 143.5, ये जनरल कैटेगरी गई थी भैया। ओबीसी की बात करते हैं 139, एससी की बात करते हैं तो 122.5 और एसटी कैटेगरी की कितनी गई थी मेरिट 112, 112। अब फाइनल रिजल्ट के बारे में देखते हैं। फाइनल रिजल्ट देखो कितना है, इसमें से माइनस करो इसे तो कितना 6 हो गया, उनमें से आ गए 5 हो गया। कितना डिफरेंस है भाई, 56.5। और ये जो मैं आपको फाइनल रिजल्ट दिखा रहा हूँ भाई, ये सबसे लोवेस्ट है, मतलब सबसे जो नीची पोस्ट है उसके लिए बता रहा हूँ मैं यहाँ पर, L D C, P A, P O के लिए, डी ओ के नहीं बता रहा, डी ओ की तो बहुत ऊपर जाती है। ये सबसे कम से कम एक सीट लेने के लिए आपको इतने नंबर लाने जरूरी थे, ठीक है। तो कितना डिफरेंस बन रहा है, 56.5 का डिफरेंस बन रहा है, ठीक है। दूसरा देखते हैं वन थर्टी, ओबीसी की 139 और 192, तो कितना बना हमारा 60, ये हमारा बना 53 का। कितना डिफरेंस बन रहा है भाई, 53 का, ठीक है। आगे देखते हैं एससी कैटेगरी के लिए डिफरेंस कितना बन रहा है, देखते हैं जरा ध्यान से। तो यहाँ से आपका बन रहा है 52 मार्क्स, कितने का बन रहा है, 52 मार्क्स। और यहाँ से देखते हैं एसटी के लिए कितने का डिफरेंस बन रहा है, यहाँ से आपका बन रहा है 55 नंबर का डिफरेंस। कितने का डिफरेंस बन रहा है, 55 नंबर का। तो 2017 में देखो थोड़ा सा कम हो गया डिफरेंस, यहाँ पर डिफरेंस 50 और 60 के बीच में लाई कर रहा है, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं, अब देखिए इन्हीं के आधार पर देखिए, अब देखते हैं दो हज़ार अट्ठारह सोलह की अगर बात करता हूँ, यहाँ पर हमारी सीट बहुत ज़्यादा थी, 1000 वैकेंसी ज़्यादा थी, बट अपीयर स्टूडेंट भी ज़्यादा थे। अब तुम देखो 2017 में डिस्क्रिप्टिव में तो इतने थे ना, यहाँ पर, यहाँ डिस्क्रिप्टिव में कम चले गए, ठीक। अब इन दो, इसकी तो कंपेयर होने की नहीं है, इन दोनों की कंपेयर लग रही है, क्योंकि यहाँ पर अट्ठावन हज़ार सात सौ चौहत्तर थी सीट थी, यहाँ पर सत्तावन सौ नवासी सीट है, यहाँ पर कितने अपीयर स्टूडेंट हुए तैंतीस हज़ार नौ सौ छः, यहाँ पर कितने थोड़े से एक्स्ट्रा हो गए, पहली बात। दूसरी वैकेंसी भी यहाँ पर थोड़ी कम है, इसका मतलब मैं कह सकता हूँ इसकी जो मेरिट होगी इसके मुकाबले थोड़ी ज़्यादा होगी। अरे आप अपने आप देख सकते हैं ना, टायर फर्स्ट में कितने भी अपीयर हुए हैं, टायर सेकंड में कितने अपीयर हुए हैं ये देखो आप। दूसरी बात, यहाँ पर वैकेंसी भी कम से कम सौ डेढ़ सौ कम है, और दूसरी बात <clears throat> कैंडिडेट ने क्वालिफाई भी ज़्यादा नहीं किया है डिस्क्रिप्टिव के लिए। अब देखते हैं यहाँ पर क्या रह सकती है। अगर मैं इसी के बेस पर अंदाज़ा लगाऊं तो मैं इसके बेस पर नहीं लगाऊंगा, मैं अपने पास से कम से कम आपको 68 मार्क्स मान के चलो, 65 टू 68 मार्क्स आपके मेरिट से ज़्यादा अगर आपके नंबर हैं तो आप बिल्कुल सेफ जोन में हैं। तो देखते हैं कितना हो सकता है। अगर मैं 65 नंबर इसमें ऐड करता हूं तो कितना होगा आपका, पॉइंट सिक्स तो पॉइंट सिक्स रहेगा, पाँच पाँच दस हो गया, छः तीन नौ एक दस हो गया, दो सौ, ठीक है। तो मेरे हिसाब से 2018 के लिए जो आपकी जनरल की जो आपकी कट ऑफ होगी वो लाई करेगी 65 टू 68 के बीच में। तो आपका जो डिफरेंस दो सौ पॉइंट सिक्स में प्लस दो माइनस दो कर सकते हैं आप, इसी के अराउंड आपकी मेरिट रहेगी, या तो 202 हो सकती है या 198 भी हो सकती है। दूसरी अगर ओबीसी की बात करते हैं तो इसमें भी मैं कितने नंबर ऐड करूंगा, 65 नंबर ऐड करूंगा। अगर मैं इसमें भी 65 नंबर ऐड करता हूं तो कितना होगा आपका, ये आपका बैठ रहा है 198.74। तो ओबीसी की मेरिट कितनी जा सकती है, 198.74 के लगभग, दो एक नंबर फालतू या दो एक नंबर कम हो सकते हैं भाई। अगर बात करते हैं एससी की, इसमें भी मैं कितने नंबर ऐड करके चलता हूँ, 62, ठीक है। तो कितने बैठ रहे हैं भाई, यहाँ से एससी की जो मेरिट मेरे हिसाब से बन रही है वो बन रही है आपकी एक सौ बहत्तर पॉइंट ज़ीरो नाइन, एक सौ पचहत्तर भी जा सकती है। और एसटी की अगर बात करता हूँ 60 नंबर में इसमें ऐड कर रहा हूँ तो इसमें कितनी आपकी मेरिट बनने के मेरे चांस है मेरे हिसाब से 159.09, ठीक है। और दो एक नंबर फालतू भी हो सकता है, कम भी हो सकता है। इसी के इर्द गिर्द आपकी क्या रहेगी भाई, आपकी मेरिट रहेगी। ये मैं अपने पास से नहीं बता रहा हूँ, मैंने पिछले 2-3 सालों के नंबर को देखा है, उनके बीच के डिफरेंस को देखा है। तो डिफरेंस एकदम ऐसा नहीं होगा इतना बढ़ जाएगा। क्यों नहीं बढ़ेगा? क्योंकि यहाँ पर वैकेंसी दोनों में सेम है, बात समझ पा रहे हो। और 2018 में तो पेपर भी मॉडरेट टू हार्ड था, यहाँ तो पेपर भी इजी था, उसके बाद भी मेरिट इतनी कम रही, अपने आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो मैंने उसके हिसाब से फिर भी नंबर बढ़ा दिए, पाँच पाँच दस दस नंबर, उसके बाद भी हमारी मेरिट इतने के आसपास पहुंच रही है। तो जिसके नंबर इतने के आसपास आ रहे हैं भाई, चाहे वो जनरल कैटेगरी हो चाहे ओबीसी हो, जिसके 200 हैं और वो ओबीसी में है तो वो अपने आप को बिल्कुल सेफ माने। जनरल में चार एक नंबर फालतू भी हो सकती हैं, 204 तक भी मेरिट जा सकती है, बट इसके अराउंड ही आपकी मेरिट रहेगी, इससे फालतू मेरिट नहीं जाएगी। तो भैया ये वीडियो बनाई, काफ़ी मेहनत इसके पीछे की, एक बच्चों का बहुत बड़ा प्रश्न था, बड़े परेशान थे बच्चे कि हमें पता ही नहीं लग पा रहा क्या होगा इस बार रिजल्ट, तो उसी के लिए मैंने ये बनाई है, ठीक है। इससे अलावा मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि मेरा बैच एक चला हुआ है English के लिए, English के लिए मैंने बिल्कुल स्टार्टिंग से एक बैच स्टार्ट किया है जिसमें आप बिल्कुल बेसिक लेवल से English सीख सकते हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट वो आपके आपके लिए रहेगा, ठीक है। तो आप उसे ज्वाइन करें, अच्छे से तैयारी करें, पाँच छः महीने की अच्छी तैयारी कर लोगे तो आप कोई सा भी एग्जाम निकाल सकते हो जिसमें English आती है, ठीक है। पहली बात। दूसरी बात, कल से मैं क्या काम करने जा रहा हूँ, एक और चीज़ स्टार्ट करने जा रहा हूँ। जो बच्चे मेरे CHSL 2020 में अपीयर होंगे इस बार, तो उनके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, प्रीवियस ईयर जितने भी English के सेट आए हैं सबको मैं बारी बारी से लगाना स्टार्ट करूँगा। पहले 2018 वाले सेट लगाएंगे, फिर 2017 वाले, 15, 14 वाले, 16 वाले, ठीक है। तो उन्हें लगाने से आपको एक अच्छी तैयारी हो जाएगी कि आप पेपर में कितना अटैम्प्ट कर सकते हैं। तो कल से मैं वो स्टार्ट करूंगा। जो रिमेनिंग डेज आपके 20 दिन बचे हुए हैं CHSL 2020 वालों के लिए, उनके लिए बड़ी महत्वपूर्ण वो सीरीज रहेगी, MTS वालों के लिए भी। तो देखना ना भूलें, ठीक है। मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को शेयर करें जितना आप कर सकते हो, ठीक है। तो इसी उम्मीद के साथ कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा, मैं Subodh Bhati विदा लेता हूँ आपसे। जल्दी मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, have a good day.